Hi it's Roshan again. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग बैटमैन स्ट्रेटजी का Adjustment सीखने वाले हैं। देखो बैटमैन में आपको करना क्या है, ये एक्चुअली डबल रेशियो स्प्रेड होता है, डबल रेशियो स्प्रेड होता है। एंड मैं आपको स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन बताऊंगा कैसे करना है। पहले आपको स्ट्रैडल पे खरीदना है। देखो बहुत लोग क्या करते हैं, स्लाइटली ओटीएम जाके, अ, बाई करते हैं कॉल साइड में, पुट साइड में। देखो इसके पीछे का लॉजिक ये है कि हम लोग स्ट्रैडल इसलिए बाई करते हैं ताकि हमको थीटा डिके नहीं चाहिए। Why we make ratio spread, because कि जो दूर पे हम लोगों ने सेल किया हुआ है ओटीएम पे, वहां से मुझे थीटा डिके ज्यादा मिले। एंड जो हम लोग स्ट्रेडल बाई करते हैं, क्योंकि ये एट the money है, यहाँ पे थीटा डिके बहुत कम होगा। This is the purpose. Buy करने के लिए बहुत लोग क्या करते हैं, रेंज को बड़ा करने के लिए, ये जो मैं बाई किया हूँ यहाँ पे एट the money, बहुत लोग जैसे मान लो एग्जांपल के लिए मैं बोलता हूँ कॉल साइड में, अ, 500 पॉइंट्स आगे चले जाएंगे, कॉल साइड में 41,000 कर देंगे, पुट साइड में 40,000 कर देंगे, because they want this break even to be increased. अभी हमारा ब्रेक इवन 41,974 है कॉल साइड में। अगर आप इसको और आगे शिफ्ट कर दोगे और दूर का 3 लॉट यहाँ पे आप सेल करोगे तो आपका ब्रेक इवन तो बड़ा हो जाएगा, बट रेशियो स्प्रेड का पर्पस फिर नहीं रह जाएगा। रेशियो स्प्रेड का पर्पस ही यही है कि थीटा डिके कम से कम चाहिए हमारे स्ट्रेडल में जो हमने बाई किया है। तो देखो एग्जैक्टली मैं स्ट्रेडल पे बाई किया हूँ, ठीक है, 100 स्ट्राइक प्राइस से उप-, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, बट ज़्यादा दूर मत चले जाना। अगर निफ्टी है तो 200 पॉइंट्स है, बैंक निफ्टी है तो 500 पॉइंट्स, उतना दूर आपको नहीं जाना है। तो स्ट्रेडल बाई करने के बाद देखो 1000 पॉइंट्स आगे बैंक निफ्टी में मैंने 3 लॉट यहाँ पे सेल किया है। एंड, अ, एक चीज़ बताना मैं भूल गया, ये मंथली स्ट्रेटजी है। देखो मंथली क्यों है, क्योंकि पहली बात तो आप नॉन डायरेक्शनल कर रहे हैं, यहाँ पे दोनों साइड अगर मार्केट कहीं भी जाती है किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में तो आपका Adjustments करना पड़ेगा। सेकंड, प्रीमियम बहुत कम है अभी के टाइम में। अगर आप वीकली में करेंगे तो आप वीकली में सेटअप करके देख लो, आप वीकली में हैंडल भी करना मुश्किल है एक नॉन डायरेक्शनल स्ट्रेटजी को, डिफिकल्ट देन मंथली, जैसा आप मंथली में करते हैं। 1000 points away I sold 3 lots 41,500 and 1000 points down I sold 3 lots for 39,500 put. अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे, अ, थाउजेंड थाउजेंड पॉइंट्स का डिफरेंस है एंड जस्ट 1000 पॉइंट्स और आगे, 1000 पॉइंट्स और आगे मैंने कॉल बाई किया ये हेजिंग के लिए। ठीक पुट साइड में भी मैंने 1000 पॉइंट्स और नीचे, अ, हेजिंग के लिए ये 2 लॉट बाई किया है। मतलब कि आपको डिस्टेंस रखना है 1000 के आसपास, और टाइम के साथ साथ ये ब्लू लाइन ऊपर आता जाता है। क्यों? Because of the same reason कि एट the money का थीटा डीके कम होगा, ओटीएम का थीटा डीके जल्दी होगा। That's why ये ब्लू लाइन टाइम के साथ ऊपर आता है। एंड आप ट्विटर पे भी मुझे फॉलो कर लो, यहाँ भी मैं कुछ ना कुछ स्ट्रेटजी हमेशा शेयर करते रहता हूँ। मैं जल्दी से, अ, बैक टेस्टिंग स्टार्ट करता हूँ ताकि मैं आपको Adjustments एक्सप्लेन करना, अ, कर सकूँ। आप देखना इसका Adjustments बहुत ही सिंपल है, बहुत ईजी है, कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड करने का जरूरत नहीं है।
There is no need to complicate this strategy, आपको कॉम्प्लिकेटेड कुछ भी नहीं करना है। It's very easy to adjust a Batman. देखो बहुत सारे लोग uh, मतलब आपको डिफरेंट डिफरेंट भी Adjustments मिल जाएंगे यूट्यूब पे, but I tell you exactly आप एकदम सिंपल तरीके से आप क्या कर सकते हैं। तो नहीं, हाँ अभी देखो कि uh, हमारा सेलिंग कहाँ पे था, हमारा सेलिंग था 41,500 के आसपास। आपको इस ब्रेक इवन का वेट कभी नहीं करना है, आपको ये वेट करना है कि जहां पे आपने सेल किया है ये एट द मनी हो जाए, ये इन द मनी नहीं होना चाहिए। इसीलिए ये देखो, ये जो कोन बनता है ना, ये इधर का कोन, ये इधर का कोन, आप जहां पे सेल करते हैं वहीं पे ये कोन बनाता है। 41,500 एंड 39,500 एग्जैक्टली अभी ये कोन पे खड़ा है, कोन से थोड़ा आगे ही है 41,522। आपको यहाँ पे करना है adjustments. Adjustments is very simple. Call side के पूरे सेटअप को निकाल दो, just exit all the positions from call side. मैंने कॉल के बाई को एग्जिट किया, मैंने कॉल के सेल को एग्जिट किया, एंड जो हेजिंग था हमारा आई एग्जिटेड दिस टू। अभी देखो, अभी हमारा बन गया एक पुट रेशियो स्प्रेड, मतलब कि पुट बटरफ्लाई जैसा। यहाँ पे एक छोटा सा लॉस दिख रहा है। मैं क्या करूँगा कि अभी आप देख सकते हैं मार्केट है 41,522 पे, ठीक है, 41,522। आपने 2000 पॉइंट्स दूर पुट को शिफ्ट किया हुआ है। मैं अगर इसे थोड़ा और आगे शिफ्ट कर दूं तो क्या कोई प्रॉब्लम है? 39,500, 39,500 था, मैं, अ, 40,000 पे, मतलब मैं सेफ्टी अभी भी, अ, लेके चल रहा हूँ, मुझे डाउन साइड में कोई रिस्क नहीं चाहिए, इसीलिए ब्रेक इवन मुझे ज़्यादा चाहिए। So I just shifted it. देखो जैसे ही मैं शिफ्ट करता हूँ 500 पॉइंट्स आगे, आपका लॉस पूरी तरह से ख़त्म हो गया। अगर आप एग्रेसिव चाहते हैं खेलना तो आप देख सकते हैं कि अभी भी हमारा जो डाउन साइड प्रोटेक्शन है वो 39,749 है, ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 2000 पॉइंट्स आ गए। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं इसे 40,500 पे कर देता हूँ शिफ्ट, 40,500 पे। देखो 40,500 पे शिफ्ट किया। देखो यहाँ ऑलरेडी आपने 40,500 पे वन लॉट पुट बाई किया हुआ था, अभी यहाँ पे आप तीन लॉट सेल कर रहे हैं, इसका मतलब आप नेट दो लॉट सेल कर रहे हैं पहले वाले पोजीशन को निकाल के, ठीक है। इसको एग्जिट करके आप दो लॉट सेल कर रहे हैं, दोनों बात सेम ही है। एंड अभी आप देख सकते हैं कि अपर साइड में हमारा प्रॉफिट है 3600 एंड डाउन साइड में हमारा प्रोटेक्शन है till 40,427। So this is the easiest way. And ये Adjustments आपको तभी करना है जब मार्केट में कोई बुलिश मोमेंटम हो, तभी आपको ये काम करना है। आप देख सकते हैं ऊपर मार्केट ना सिर्फ लॉस फ्री हुआ है बट आपको 3600 का प्रॉफिट भी मिलेगा। एंड जो आपका डाउन साइड है अभी भी टिल 1000 पॉइंट सेफ है। So this is how we handle Batman. And अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक दिस वीडियो। आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Please like this video. Thanks for watching.